दोस्तों एक महीने के अंदर हमने यहाँ पे चार Bajaj Finserv EMI card apply किया, चार में से तीन Bajaj Finserv EMI card successfully approve भी हो चुका है और Bajaj Finserv EMI card की अच्छी खासी लिमिट मिली हुई है, जिसमें मैंने ऑलरेडी पहले से वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, जिसमें कि एक की लिमिट मिली थी एक लाख छियासठ हजार रुपए, दूसरे ईएमआई कार्ड की मिली थी एक लाख पच्चीस हजार रुपए और आज फाइनली हमने यहाँ पे तीसरा कार्ड अप्लाई किया जिसकी लिमिट मिली अस्सी हजार रुपए। फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ, अगर आप कोई भी यहाँ पर प्रोडक्ट ईएमआई में बाय करना चाहते हो, चाहे फ्लिपकार्ट से, चाहे अमेजन से, चाहे ऑनलाइन, चाहे ऑफलाइन, चाहे आईफोन, चाहे लैपटॉप, चाहे कुछ भी लेना चाहते हो आप, अगर आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है तो Bajaj Finserv EMI card आप जरूर ले लीजिए, क्योंकि Bajaj Finserv EMI card में आपको नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी मिल जाती है। इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद ये है कि मैंने ऑलरेडी कई वीडियो बना चुका हूं अप्लाई करने का, लेकिन इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं कि जो हमने ईएमआई कार्ड अप्लाई किया है उसको अप्लाई करने का पूरा कंप्लीट प्रोसेस पूरा दिखाऊंगा ही दिखाऊंगा। इसके साथ पहली बार आप Bajaj Finserv EMI card को एक्टिवेट कैसे करोगे उसके बारे में बताऊंगा, ई मैंडेट कंप्लीट करने के बारे में बताऊंगा, Bajaj Finserv EMI card को पहली बार एप्लीकेशन में कैसे लॉगिन करेंगे इसके बारे में बताऊंगा, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्या इस Bajaj Finserv EMI card को हम एक्टिवेट करने के बाद, ई मैंडेट कंप्लीट करने के बाद तो हम ऑनलाइन पहली शॉपिंग कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। आज मैं इसको भी इसी वीडियो में ट्राई करूंगा, इसलिए शायद वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और वीडियो को एक लाइक करके चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों अगर Bajaj Finserv EMI card को अप्लाई करने का प्रोसेस आपको पता है तो आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मैं कंप्लीट बताऊंगा ताकि कोई नया पर्सन आया हुआ हो तो या कोई नया व्यूअर्स आया हो तो उसको पूरी जानकारी देखने को मिल जाए। यहाँ पर अप्लाई करने से पहले थोड़ी सी जानकारी जरूर देता हूँ, शायद आपको पहले से पता हो, लेकिन फिर भी देना, देना चाहूंगा कि Bajaj Finserv EMI card से आप ऑनलाइन या ऑफलाइन ईएमआई में किसी प्रोडक्ट को बाय कर सकते हो। नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी आपको देखने को मिल जाती है। बजाज फिनसर्व के अगर फीस और चार्जेस के बारे में बात करें, अगर आप करंट टाइम में भी अप्लाई करते हैं तो आपके इसकी ज्वाइनिंग फीस पांच सौ निन्यानवे रुपए देना पड़ता है और उसके साथ साथ इसकी जो एनुअल फीस होती है वो एक सौ सत्रह रुपए होती है। अगर आप प्रीवियस ईयर में कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई में ट्रांजेक्शन बाय नहीं करते हैं तो अगर आप एक भी प्रोडक्ट ले लेते हैं एक साल के अंदर तो आपको कोई भी एनुअल फीस पे करने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको बजाज फिनसर्व के बारे में और भी जानना हो, जैसे कि इसकी ज्वाइनिंग एनुअल फीस के साथ साथ और कौन कौन से चार्जेस लगते हैं, बाउंस चार्जेस कितना लगता है, Bajaj Finserv EMI card को अगर आप इस महीने में यूज कर रहे हो तो आपको पेमेंट देना पड़ेगा। अगर आपको दो महीने का टाइम चाहिए, दो महीने का टाइम आप कैसे ले सकते हो Bajaj Finserv EMI card का इस्तेमाल करने बाद, यानी कि आपने मई में कोई प्रोडक्ट को बाय किया और मई में कोई पैसा नहीं देना, जून में कोई पैसा नहीं देना, जुलाई में जाकर के पैसा देना, तो ऐसा पॉसिबल है तो किस तरीके से हो सकता है। इसके ऑफलाइन में अगर आप कोई शॉपिंग करते हैं तो उस पर आपको डाउन पेमेंट कितना देना पड़ेगा, ऑनलाइन में कितना देना पड़ेगा, पूरी एक्स वाई जेड हमने पूरी डिटेल वीडियो बना रखी है, जितने भी डाउट्स जितने भी क्वेरीज होती है आप जाकर के उस वीडियो को भी देख सकते हैं। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। दोस्तों Bajaj Finserv EMI card को अप्लाई करने के लिए मैंने सिंपल से डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। सिंपल से आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे इस पेज पे आ जाएंगे। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको पहले भी जानकारी शेयर कर दिया है। यहाँ आने के बाद सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेना है, गेट it now पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ आने के बाद अपना फुल नेम इंटर करेंगे, अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, अपना पिन कार्ड नंबर डालेंगे, अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे। यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइम में आप सैलरी पर्सन या सेल्फ एम्प्लॉयर आप इसको सेलेक्ट करेंगे, जेंडर सेलेक्ट करेंगे।
इसके बाद दोस्तों आपको प्रोसेस पे क्लिक करना है। फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे सिर्फ तीन स्टेप कंप्लीट करना होता है, जो कि पहला हमारा यहाँ पर इंस्टेंट अप्रूवल वाला कंप्लीट हो जाएगा। इसके जस्ट बाद हमें यहाँ वेरिफिकेशन डिटेल करना होगा और तीसरे हमारे कार्ड को एक्टिवेट करना होता है। तो चलिए फटाफट हम यहाँ पे डिटेल को फिलअप करते हैं। और दोस्तों यहीं पर आपका एक डाउट भी क्लियर करना चाहूंगा कि आप में से काफी लोगों डाउट ये होगा इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और कैसे पता चलेगा कि Bajaj Finserv EMI card के लिए हम एलिजिबल हैं या नहीं है। तो देखिए जैसे इस पेज को आप फिलअप करने वाले हो, डेट ऑफ बर्थ डालोगे उससे पता चल जाता है कि आपकी एज इक्कीस से प्लस है या नहीं है। अगर है तभी तो आप आगे से अप्लाई कर पाओगे, नहीं तो आपको यहाँ रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दूसरा इसकी एलिजिबिलिटी ये होती है कि आपके एरिया में सर्विस अवेलेबल है या नहीं है। तो आप जैसे पिन कोड डालेंगे तो उससे पता चल जाएगा, अगर आप एलिजिबल होंगे तो आगे इसे कंटिन्यू कर पाएंगे। तीसरी एलिजिबिलिटी इसके लिए ये होती है कि जो आपका यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालो, उस पैन कार्ड नंबर से ये फेच कर लेते हैं कि आपका सिविल कितना है। तो यानी कि तीनों चीजों को अगर वेरीफाई कर लेते हैं, इसके बाद अगर आप एलिजिबल होते हैं तो आगे आप प्रोसीड कर पाते हैं, नहीं होता तो आपको यहाँ पे मना कर दिया जाता है। फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे केस में यहाँ पे अस्सी हजार रुपए लिमिट के साथ हमें ये Bajaj Finserv EMI card approve किया गया है और इसे बहुत ही आसानी से हम ले सकते हैं। और अच्छी बात है अस्सी हजार रुपए लिमिट भी काफी ज्यादा होती है। फाइनली दोस्तों इस कार्ड के दो स्टेप और कंप्लीट करने हैं, जिसमें वेरिफिकेशन डिटेल और केवाईसी होगी। इसके लिए हमें सिंपल से यहाँ प्रोसेस पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद दोस्तों देखेंगे आपका नाम, आपकी फोटो, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका यहाँ पर एड्रेस वगैरह सब कुछ दिखा दिया जाएगा। अगर आपको अपना एड्रेस भी अपडेट करने की जरूरत लगती है तो आप यहाँ पे अपडेट एड्रेस पे क्लिक करके अपना नया एड्रेस भी अपडेट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं करना तो सिंपल सा नीचे यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पे दिखा दिया गया है कि आपके कार्ड की लिमिट अस्सी हजार रुपए है, जो पहले ट्रांजेक्शन आप कर सकते हो पचास हजार रुपए के कर सकते हो और यहाँ पर आपको पांच सौ निन्यानवे रुपए इसकी फीस पे करनी पड़ेगी। और इस ईएमआई कार्ड को आप कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो उसके बारे में भी आपको यहाँ पे जानकारी दे दी गई है। कार्ड की फीस को पे करने के लिए सिंपल से हम यहाँ पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों देखेंगे जो आपको पेमेंट करनी है उसके लिए आपको कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि यूपीआई हो गया, आपका नेट बैंकिंग हो गया, डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया। इनमें से आप किसी के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। फाइनली मैं यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करने वाला हूँ, इसलिए मैं यूपीआई पे टिक रहने दूंगा और पे नाउ पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों आप चाहें तो अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे एंटर करके मेक पेमेंट पे क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो दूसरा तरीका है वो सबसे आसान तरीका है, जो आपको क्यूआर कोड यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इस क्यूआर कोड का फोन पे, गूगल पे, पेटीएम या किसी भी एप्लीकेशन के माध्यम से आप यहाँ पे स्कैन करेंगे और पांच सौ निन्यानवे रुपए का पेमेंट यहाँ पे बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रखें, जब भी आप पेमेंट यहाँ पे करेंगे तो किसी भी तरीके से रिफ्रेश वगैरह नहीं करेंगे, बल्कि जब तक आपके पेमेंट यहाँ पे सक्सेसफुल ना हो जाए तब तक आपको यहाँ पे वेट करने की जरूरत पड़ेगी। फाइनली दोस्तों देख सकते हैं हमारी पेमेंट सक्सेसफुली हो चुकी है। यहाँ पे रेफरेंस नंबर, ट्रांजेक्शन नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको व्यू कार्ड का ऑप्शन मिलता है, यानी कि अपने कार्ड को आप देख सकते हैं। दूसरा होता है कि एक्टिवेट now, मतलब अपने कार्ड को एक्टिवेट करना होगा। तो फाइनली अभी हम यहाँ पर अपने कार्ड को एक्टिवेट करने वाले हैं। कार्ड को एक्टिवेट करने का मेन मतलब क्या हो मैं आपको समझाना चाहूंगा। मेन चीज होता है कि ई मैंडेट कंप्लीट करना। ई मैंडेट क्या होता है पहले उसको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। जैसे दोस्तों मैंने मान लीजिए मेरे पास Bajaj Finserv EMI card मुझे मिल चुका है, मैं फ्लिपकार्ट, अमेजोन या फिर ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं से कोई आइटम को बाय करूंगा तो मुझे ईएमआई पे ऑप्शन मिल जाता है। मान लीजिए मैंने दस महीने की ईएमआई ले ली, तो हर महीने की ईएमआई जो पे करना होगा उसके लिए मुझे यहाँ पर अपना एक बैंक अकाउंट को ऐड करना पड़ेगा। जब उस बैंक अकाउंट को मैं ऐड कर दूं तो हर महीने की ईएमआई उसी अकाउंट से डेबिट होती रहेगी। तो उसी के लिए हमें यहाँ पे ई मैंडेट कंप्लीट करना होता है, यानी कि अपने अकाउंट की डिटेल को फिलअप करके उसे वेरीफाई करना होता है। तो इसी के लिए हमें यहाँ पर एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करेंगे, आगे पूरा प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे। एक्टिवेट नाउ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना ई मैंडेट रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए दो तरह के ऑप्शन मिलते हैं। पहला होता है net banking, debit card, OTP के माध्यम से।
दूसरा होता है आप यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं। तो फाइनली मैं यहाँ पे पहला वाला चॉइस करूंगा और यहाँ प्रोसेस पे क्लिक कर दूंगा। इसके बाद दोस्तों जो भी आपका बैंक अकाउंट में नाम होगा वो नाम आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है, अपना आईएफएससी कोड एंटर कर लेना है, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है आप उसको एंटर कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको सेलेक्ट करना होगा कि आपका करंट अकाउंट है या सेविंग अकाउंट है। इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे कि आपको ऑप्शन दिया था कि आपको इसको जो वेरिफिकेशन करना है तो ये आप ओटीपी के माध्यम से करना चाहते हो, यानी कि आपका जो बैंक में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी है, ओटीपी डाल के वेरीफाई करना चाहेंगे, या फिर आपका जो डेबिट कार्ड है डेबिट कार्ड के माध्यम से वेरीफाई करना चाहेंगे, या तीसरा आप यहाँ पे नेट बैंकिंग के माध्यम से वेरीफाई करना चाहेंगे। तो इन तीनों में आप कोई भी चॉइस कर सकते हैं। फाइनली मैं यहाँ पे ओटीपी को चॉइस कर रहा हूँ। इस तरीके से क्या होगा कि मेरे बैंक अकाउंट पे एक रुपया क्रेडिट किया जाएगा बजाज फिनसर्व ईएमआई की तरफ से, और वही एक रुपया जब क्रेडिट होगा मेरे पास ओटीपी भी आएगा, ओटीपी डाल जब मैं वेरीफाई करूंगा तो क्लियर हो जाता है कि मेरा बैंक अकाउंट बिल्कुल सही है। इस तरीके से मेरा बैंक अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा और हर महीने की ईएमआई मेरे बैंक अकाउंट से डेबिट होना शुरू हो जाएगी। फाइनली दोस्तों यहाँ पर हमारा जो बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड था वो अप्रूव भी हुआ, केवाईसी भी कंप्लीट हो गई, ई मैंडेट भी कंप्लीट हो चुकी है, और जो इसकी ज्वाइनिंग फीस थी पांच सौ निन्यानवे रुपए हमने वो भी पे कर दिया है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये बनता है कि बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड को हम पहली बार अपने बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन में कैसे लॉगिन करेंगे। चलो हमने लॉगिन अगर कर भी लिया, कल को अगर हमें फ्लिपकार्ट पे या अमेजोन पे कहीं पर यूज करना हुआ तो इसके जो कार्ड के नंबर, एक्सपायरी मंथ वगैरह कहां से हमें मिलेंगे, या फिर सीवीवी वगैरह कहां से मिलेगा, सीवीवी की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, तो ये सारा कुछ हम अभी हम चेक करने वाले हैं। इसके बाद हम ये भी ट्राई करेंगे कि अगर हमें अभी के अभी, मतलब मैंने अभी कार्ड अप्लाई किया, मेरे को कार्ड अभी कभी मिला हुआ है और मैं यही चाहता हूं बैठे बैठे मैं फ्लिपकार्ट या अमेजोन से कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन ऑर्डर कर दूं, तो ऐसा पॉसिबल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, हम इस चीज को भी यहाँ पे लाइव प्रैक्टिकल ट्राई करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर वीडियो अभी तक आपको अच्छी लगी हो, बातें मेरी आपको समझ में आ रही हो, वीडियो यूजफुल लग रही हो, तो इस वीडियो को एक लाइक करके प्लीज चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पे एक लाख के बहुत ज्यादा करीब हैं। प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सो फाइनली दोस्तों हम यहाँ पे सिंपल चलेंगे प्ले स्टोर पे और यहाँ पे सर्च कर लेंगे बजाज फिनसर्व ऐप और उसको इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों सिंपल से हम ओपन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपने जिस मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करते हुए अप्लाई किया था सिंपल से उस मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे टाइप कर लेंगे और यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर लेंगे। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर सिंपल से यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों अपनी डिटेल को यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन मिलते हैं। पहला होता है कि आप चाहे तो अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, दूसरा होता है पैन कार्ड। इन दोनों में से कोई भी चीज आप यहाँ पे एंटर करके यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपसे यहाँ पे कुछ परमिशन मांगी जाती है, इसके लिए सिंपल से यहाँ प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे अलाउ करेंगे, यहाँ पे दोबारा अलाउ करेंगे, यानी जो मैसेज वगैरह रहेगा उसकी सबकी परमिशन आपको यहाँ पे इनेबल करनी पड़ेगी और प्रोसेस पे कर देना होगा क्लिक। दोस्तों इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन में लॉगिन हो पाएंगे पहली बार। अब बात कर लेते हैं बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड की डिटेल को देखने के लिए। सिंपल से आपको यहाँ पे बजाज ईएमआई कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखेंगे आपका यहाँ पर कार्ड के नंबर दिखाया जा रहा है लेकिन कंप्लीट नहीं दिखाया, उसे हाइड कर दिया गया है। यहाँ पे एक्सपायरी मंथ वगैरह दिखा दिया गया है और यहाँ पर आपका नाम भी दिखा दिया गया है। अगर आपको इसके पूरे कंप्लीट लिमिट को भी देखना है, इसके साथ नंबर को भी देखना है ऑनलाइन यूज करने के लिए, तो इसके लिए आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। वेरिफिकेशन करने के लिए आपको यहाँ पे अपना complete date of birth enter करना पड़ेगा। इसके जस्ट बाद आपको यहाँ पे लिंक ईएमआई कार्ड पे क्लिक कर देना होगा। फाइनली दोस्तों देखेंगे अब आपका यहाँ पर जो कार्ड की लिमिट जैसा कि अस्सी हजार रुपये वो आपको यहाँ पे दिखा दिया जा रहा है। और इसके बाद अगर बात करें कार्ड के यहाँ पर नंबर की, तो अभी नंबर नहीं दिखाया जा रहा। कार्ड का नंबर अगर आपको देखना है तो सिंपल सा व्यू पे क्लिक करेंगे और दोस्तों आप देखेंगे आपको यहाँ पर कार्ड का नंबर भी दिखा दिया गया।
कार्ड का स्टेटस एक्टिव दिखाया जा रहा है। इसके साथ साथ आपके जो एक्सपायरी मंथ ईयर वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों कार्ड को ब्लॉक या अनब्लॉक आप यहीं से कर सकते हो। अब सबसे जरूरी बात यह है कि हमारे पास यहाँ पे कार्ड का नंबर हो गया, एक्सपायरी मंथ ईयर हो गया और यहाँ पे नाम हो गया। इन चीज़ों का इस्तेमाल करते हुए क्या हम ऑनलाइन शॉपिंग पहली बार कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर सीवीवी कुछ भी दिखाया नहीं जा रहा। तो चलिए इसको ट्राई कर लेते हैं कि सीवीवी की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी अगर हम ऑनलाइन पहली बार शॉपिंग करते हैं तो। तो दोस्तों यहाँ पर हम चलते हैं, पहले फ्लिपकार्ट पर चलते हैं। फ्लिपकार्ट पर ट्राई करते हैं कि पहली शॉपिंग या पहली बार Bajaj Finserv EMI card का हम इस्तेमाल ऑनलाइन कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। कोई भी अगर हम यहाँ पे प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं वो हो पाता है या नहीं हो पाता है। तो इसके लिए सिंपल से हम यहाँ चलेंगे फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में। यहाँ आने के बाद दोस्तों आपको जो प्रोडक्ट बाय करना होगा आप उसको सर्च कर लेंगे। जैसा कि मान लीजिए मेरे को एक एलईडी बाय करनी है, मैं उसको सर्च कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको ये भी देखना होता है कि जो प्रोडक्ट आप बाय करने वाले ऑनलाइन उस प्रोडक्ट पे Bajaj Finserv EMI card की आपको सुविधा दी जा रही है नहीं दी जा रहा है, एक्सेप्ट किया जाएगा नहीं किया जाएगा। अगर एक्सेप्ट किया जाएगा जब भी आप वहां पे Bajaj Finserv EMI card का इस्तेमाल करते हुए किसी प्रोडक्ट को बाय कर पाएंगे। तो आपको पहले से सर्च करना जरूरी रहेगा। अगर मान लो देखना तो कैसे देखना मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर सैमसंग एलईडी सर्च किया है। अब मान लीजिए मुझे ये वाली एलईडी चाहिए तो इस वाली एलईडी में जाना है और यहाँ पर आपको यहाँ पे डिटेल देखने को मिल जाए। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो डिटेल का ऑप्शन मिलता है। सिंपल से आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है Bajaj Finserv EMI card आपके यहाँ पर इस प्रोडक्ट पे एक्सेप्ट किया जाएगा नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से आपको पहले ही सर्च करके अपना देख लेना होता है। अगर दिया जा रहा होगा जब भी आप बाय कर पाएंगे, नहीं दिया जा रहा तो आप बिल्कुल भी बाय नहीं कर सकते हैं। यही एक सबसे ज्यादा मुझे ड्रॉबैक लगता है इस ईएमआई कार्ड का कि मन चाहा प्रोडक्ट आप ऑनलाइन नहीं बाय कर सकते हैं, बल्कि आपको यहाँ पर थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ जाता है। तो फाइनली हमें यहाँ पर सिर्फ ट्राई करना है कि पहला प्रोडक्ट हम ईएमआई बाय कर सकते हैं या नहीं है। तो इसके लिए सिंपल से हमने अपने प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लिया, सिंपल से यहाँ बाय now पे क्लिक कर देते हैं और इसके बाद हम यहाँ पे सिंपल से लास्ट पेमेंट पेज पे पहुंच जाते हैं। पेमेंट वाले पेज पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है इजी ईएमआई वाला ऑप्शन। सिंपल से आप इस पे क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप ईएमआई पे बाय करने के लिए सिंपल से Bajaj Finserv EMI card को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि जो भी आप प्रोडक्ट बाय कर रहे हैं उसके लिए आपको तीन महीने की ईएमआई पे करनी पड़ेगी, जो कि हर महीने की ईएमआई आएगी, मतलब उन्होंने डिवाइड कर दिया है और यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस वगैरह नहीं दिखाया गया है। और नो कॉस्ट ईएमआई का डिस्काउंट भी आपको यहाँ पे नब्बे रुपए देखने को मिल जाएगा। तो टोटल यहाँ पे सारा कुछ हम देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। इसके बाद सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे Bajaj Finserv EMI card की डिटेल आपको फिलअप करनी है, जिसमें कि आपका कार्ड का नंबर हो गया, एक्सपायरी मंथ ईयर हो गया और सीवीवी हो गया। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यही रहेगी हमारे पास कार्ड का नंबर है, एक्सपायरी मंथ है, सीवीवी कहाँ से लाएंगे या सीवीवी की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी। पहली बार मैं भी यूज कर रहा हूँ इस ईएमआई कार्ड को इस एप्लीकेशन में। चलो ट्राई कर लेते हैं एक बार। सो फाइनली दोस्तों मैंने यहाँ पे कार्ड का नंबर डाल लिया और यहाँ पर मैं चलता हूँ मंथ को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ईयर को भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पे सीवीवी के लिए रिक्वायरमेंट मांगी जा रही है कि सीवीवी डालना है, लेकिन दोस्तों अब आप देखेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पे कार्ड का नंबर डाला तो वहां पर मेरे को डालने के लिए ऑप्शन मिल गया था, वो हाईलाइट हो रहा था। अब यहाँ पर मैं सीवीवी के पास जाकर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हाईलाइट हो ही नहीं रहा, यानी कि आपको सीवीवी डालने की जरूरत यहाँ पर नहीं है। काफी लोग कहते हैं कि जरूरत पड़ती है, वो शायद हो भी सकता हो, लेकिन अभी तक जितनी भी मैंने Bajaj Finserv EMI card की वीडियो बनाई होगी या मैंने खुद के पर्सनल प्रोडक्ट बाय किए हो, कभी भी सीवीवी डालने की जरूरत नहीं पड़ी है। और इसीलिए मैं नया अकाउंट है फ्लिपकार्ट का और नया बजाज फिनसर्व का ईएमआई कार्ड है, वो उस चीज़ को मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा हूँ। तो फाइनली यहाँ पे सीवीवी डालने के लिए हाईलाइट हो ही नहीं रहा, ठीक है। तो हम यहाँ पे सीवीवी नहीं डालते हैं और डायरेक्ट चलते हैं नीचे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक किया तो ये फ्लिपकार्ट का नया अकाउंट है, तो इसलिए पूछा जा रहा है कि आपका जो भी एसएमएस आएगा उसको रीड करने के लिए परमिशन मांगी जा रही है। तो हम सिंपल से यहाँ पे परमिशन दे देते हैं और यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देते हैं और इसके बाद कंटिन्यू दोबारा से क्लिक कर देते हैं। फाइनली अब ओटीपी आएगा, ओटीपी डालने के बाद ही पता चलेगा कि एक्सेप्ट होता नहीं। अगर एक्सेप्ट हो गया तो इसका मतलब है कि आप ऑनलाइन शॉपिंग कर पा रहे हैं, नहीं होता फिर नहीं कर पाएंगे। तो फाइनली यहाँ पे ओटीपी आ चुका है, ये ऑटो रीड भी कर चुका है और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। तो फाइनली अब देखते हैं क्या होने वाला। प्लीज अगर हो जाए, हो गया तो एक वीडियो का एक लाइक तो जरूर बनता है यार। कि फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं कि आप देख पाएंगे कि Bajaj Finserv EMI card का पहली बार हमने यहाँ पे ऑनलाइन इस्तेमाल कर लिया है। फाइनली जो देखेंगे हमारा जो प्रोडक्ट है वो सक्सेसफुली यहाँ पर पहले हो चुका है और यहाँ पे डिलीवरी का डेट, टाइमिंग वगैरह सारा कुछ दिखाया जा रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर हम एक चीज और वेरीफाई करेंगे कि जो हमने तेरह हजार चार सौ रुपए का प्रोडक्ट लिया हुआ है, बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन में जाने के बाद बजाज फिनसर्व जो ईएमआई कार्ड जो लिमिट अस्सी हजार रुपए की थी उसमें से इस अमाउंट को माइनस किया गया या नहीं किया गया। तो इसके लिए हम सिंपल से यहाँ पे चलते हैं बजाज फिनसर्व एप्लीकेशन में। करंट टाइम की जो अवेलेबल लिमिट है वो आप देख पाएंगे यहाँ पे छाछठ हजार छह सौ रुपए है, यानी कि तेरह हजार चार सौ रुपए यहाँ पे माइनस हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमने जो पहली बार ट्राई किया वो हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है, यानी जो फर्स्ट प्रोडक्ट है हम उसे ऑनलाइन बाय कर सकते हैं इस तरीके से। सो दोस्तों इस तरीके से हमने ये भी ट्राई किया कि ऑनलाइन हम क्या किसी भी प्रोडक्ट को पहली बार Bajaj Finserv EMI card से बाय कर सकते हैं या नहीं कर सकते। फाइनली हमने यहाँ पे बाय कर लिया था। पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में बताया। लेकिन अब यहाँ पे एक सवाल बनता है कि जरूरी है कि यार सबके साथ ऐसा होगा कि पहली प्रोडक्ट वो ईएमआई पर बाय कर सकते हैं वो भी ऑनलाइन? तो भाई ऐसा पॉसिबल नहीं है। ऐसा क्यों नहीं, मैं आपको उसके बारे में जानकारी देता हूँ। जब मैंने अपना यहाँ पे ई मैंडेट कंप्लीट किया अपने फैमिली मेंबर का, तो उनका ई मैंडेट यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका था, यानी कि सारा कुछ वेरिफिकेशन हो गया, इसलिए हमने ऑनलाइन बाय कर लिया। लेकिन अब यहाँ पे एक सवाल बनता है, कई बार ई मैंडेट आपका कंप्लीट नहीं हो पाता। जैसा कि इससे पहले एक लाख पच्चीस हजार रुपये जो लिमिट हमें दी गई थी बजाज फिनसर्व ईएमआई कार्ड में, उसमें ई मैंडेट यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट नहीं हो पाया था, वहां पे एरर आ चुका था। दोबारा हमने कई बार ट्राई किया तो हो नहीं पा रहा था। इसके लिए हमें पहली बार ऑफलाइन जाकर स्टोर से आइटम को बाय किया था और वहां पर अपने जाकर सारे बैंक का account detail, PAN card, Aadhaar card वगैरह दिया, तो उन्होंने अपनी तरफ से ऑफलाइन ई मैंडेट को कंप्लीट किया और ऑफलाइन एक प्रोडक्ट हमने पहली बार बाय किया, तब जाकर हमारा यहाँ पे पहला ट्रांजेक्शन वहां पे कंप्लीट हुआ। उसके बाद हम ऑनलाइन बाय करना तो उस कार्ड से भी बाय कर सकते हैं। लेकिन ये अच्छी बात रही कि इस कार्ड से हमने पहली बार में ही एक प्रोडक्ट को बाय करा, वो भी ऑनलाइन। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो भले लंबी हो गई लेकिन आपको बहुत कुछ नया देखने और जानने और सीखने को मिल गया होगा। फाइनली लास्ट में आपको एलिजिबिलिटी के बारे में थोड़ा सा और क्लियर करना चाहूंगा। अगर आपकी एज इक्कीस से प्लस है तो आप इस कार्ड के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। दूसरी बात, अगर आपके सिबिल में पहले से कोई क्रेडिट कार्ड या लोन है तो बहुत आसानी से आप इस कार्ड को अप्लाई करोगे, मिल भी जाएगा। और इसके साथ साथ आपके एरिया में सर्विस का होना भी जरूरी है, बजाज फिनसर्व सर्विस होती है तब आप इस कार्ड को ले सकते हैं। ये तीनों चीज की एलिजिबिलिटी कैसे चेक होती है उसके बारे में मैंने आपको अप्लाई करते समय बता दिया था। अगर आप एलिजिबल हो जब भी आप इसको आगे कंटिन्यू कर पाएंगे। हालांकि इसके ऊपर हमने और भी डिटेल वीडियो बनाया रखा है, उसको डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, जाकर उसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।